Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा लाइब्रेरियन आज इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले Telangana Gurukul स्कूल librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। और तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा आपकी जो ये स्पेशल वैकेंसी जो डिक्लेयर हुई है और जल्द इसके एग्जाम आपको देखने को मिलेंगे अगस्त और सितंबर में, मे बी इन अगस्त और सितंबर तक तो आपके एग्जाम जरूर होंगे। इसलिए my personally suggestion suggestion to you कि आप जो है अपना जो है पढ़ाई शुरू कर दीजिए, क्योंकि जल्द आपके एग्जाम होने वाले हैं। दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है DDC. DDC जो है विश्व की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति है और आपने देखा होगा कि जो है आपके सिलेबस में there are ten kinds of classification scheme, दस प्रकार की वर्गीकरण पद्धति है, जिसमें आज हम सबसे पहले the world oldest classification scheme is DDC. दुनिया की सबसे वर्गीकरण दस दुनिया की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति DDC के बारे में हम चर्चा करेंगे। इस क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी को मैं कहना चाहता हूं कि जो Telangana Gurukul स्कूल librarian का जो 2017 में जो पेपर हुआ था, इस टॉपिक में से फोर क्वेश्चन पूछे गए थे। कितने क्वेश्चन आए थे? फोर क्वेश्चन। अभी मैं करूंगा इस टॉपिक के बाद, इस टॉपिक के बाद आपको बताऊंगा कि इस टॉपिक में से आपके 2017 2017 में गुरुकुल स्कूल librarian का प्रीवियस ईयर पेपर में जो है four questions were asked from this from this topic. इस टॉपिक से चार क्वेश्चन जरूर आपके पूछे गए थे। आइए आज हम शुरू करते हैं जिसका नाम है भाई DDC. सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कई बार सवाल ये भी पूछा जाता है कि the word DDC है क्या। तो सबसे पहले तो ध्यान रखना इसकी जो फुल फॉर्म होती है ये सबको पता है, कई बार फुल फॉर्म का भी सवाल पूछा जाता है। तो फुल फॉर्म होती है, ध्यान रखना है Dewey Decimal Dewey Decimal classification. तो DDC की फुल फॉर्म क्या होती है? Dewey Decimal Classification होती है। एक सवाल तो ये भी पूछा जाता है, ये जो व्यक्ति है, इन व्यक्ति का नाम क्या है जिसकी फोटो आप देख रहे हो, इसकी फोटो के इस व्यक्ति का नाम है मेलविन डीवे। क्या नाम है दोस्तों? मेलविन डीवे, ठीक है ना। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट है DDC की फुल फॉर्म होती है Dewey Decimal Classification. और इस DDC को क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखना है the world's the world's Oldest oldest library classification scheme. ध्यान रखना, ये कई बार सवाल परीक्षा के अंदर, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है कि दुनिया की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति कौन सी है। तो दुनिया की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति होती है वो होती है आपके DDC. क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आपके जो सिलेबस के अंदर आप जैसे तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि आपको LIBRARY SCIENCE के जो सिलेबस के अंदर कितनी क्लासिफिकेशन स्कीम होती है, ten. There are ten, there are ten library classification schemes, ठीक है ना। कितनी स्कीम्स होती हैं? दस जो है आपके वर्गीकरण पद्धति होती है। कितनी होती है? दस। ध्यान रखना। आपने सिलेबस शुरू किया है पढ़ना, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका जो सिलेबस का जो यूनिट फाइव है प्रोसेसिंग वाला, उस यूनिट फाइव को सबसे पहले आपको ज्यादा पढ़ना ध्यान रखना। मैंने हमारे ऐप के अंदर मैंने शुरू कर दिया है तेलंगाना का स्पेशली बैच, और उस बैच में हमने सबसे स्टूडेंट से यही कहा है और सारे स्टूडेंट जो भी तेलंगाना से जुड़ रहे हैं उनको मैंने ये कहा है कि सबसे पहले यूनिट फाइव जो आपका क्लासिफिकेशन और कैटलॉगिंग है उसको आप पहले पढ़ना शुरू कीजिए। तो ध्यान रखना है, देयर आर टेन टाइप्स, ठीक है ना, there are ten types of classic library classification scheme. पहला कौन सा हो गया आपके DDC हो गया, दूसरा यूडीसी हो गया, तीसरा ईसी एक्सपेंसिव हो गया, चौथा आपके कौन सा हो गया बीसी हो गया, पांच हो गया एससी, ठीक है, छठा हो गया आपके बीएसओ, सातवां हो जाएगा आपके एलबीसी, ठीक है ना, उसके बाद आठवां हो गया देखो यूडीसी, DDC, एलसी, ठीक है ना, और उसके बाद आठवां हो गया एलसीसी, ठीक है ना, नौवां हो गया आरआईसी, क्या हो गया दोस्तों आरआईसी, ठीक है ना। तो पहला आपके DDC, दूसरी हो गई यूडीसी, तीसरी ईसी, चौथी बीसी, पांचवी होगी आपके सब्जेक्ट एससी, बीएसओ, एलबीसी हो गया, एलसीसी हो गया, आरआईसी हो गया। एक और कौन सी बची हुई है देखिए, सबसे पुरानी होगी DDC, यूडीसी, हाँ एक हो गया आपकी सीसी, ठीक है ना। तो आपके सिलेबस में आपको दस वर्गीकरण पद्धति पढ़नी पड़ेगी, जिसमें पहला है DDC जिसके बारे में आज हम पढ़ रहे हैं, यूडीसी जो है आपके universal decimal classification, EC, EC का मतलब क्या होता है एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन, कौन सी क्लासिफिकेशन है एक्सपेंसिव। फिर उसके बाद है बीसी, बीसी से क्या हो जाएगा बिब्लियोग्राफिक, ध्यान रखना बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन हो गया। एससी, एससी से क्या हो जाएगा दोस्तों, एससी से हो जाएगा सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन। बीएसओ, बीएसओ से क्या हो जाएगा broad subject of ordering, Broad broad system of broad system of ordering, sorry broad system of ordering BSO है आपकी, इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। फिर ये रशियन है, रशियन जो है library bibliographical classification, biblio bibliographical classification एक ये। फिर एट्थ है library of Congress classification, library of library of Congress classification. फिर है R I C, R I C क्या हो जाएगा, राइडर्स इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन। और टेंथ है आपके कोलन क्लासिफिकेशन। तो कहने का मतलब ये है आपको अपने सिलेबस में 10 टाइप्स की जो क्लासिफिकेशन है, ये 10 टाइप्स की क्लासिफिकेशन आपको पढ़नी है। तो आज हमने शुरू किया था जिसका नाम है दोस्तों DDC. और DDC की फुल फॉर्म क्या होती है, Dewey Decimal Classification. और इसे क्या कहा जाता है, the world's oldest library classification scheme, दुनिया की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति इसे कहा जाता है। और अब हम बात करते हैं और चीज के बारे में। तो अगर हम DDC शुरू कर दिया है तो आपको ये पता चलना चाहिए कि DDC का जो है डेवलप्ड है, ठीक है ना भाई, DDC का जो विकास है, तो ध्यान रखना DDC का विकास कब हुआ था, 1876 में हुआ था। कब हुआ था, 1876 में। और DDC में ध्यान रखना टोटल एडिशन कितने हैं, सवाल ये भी पूछा जाता है कि how many editions of DDC. DDC में ध्यान रखना है टोटल एडिशन कितने हैं भाई, तेईस है, 23 ध्यान रखना। तो DDC के अंदर वर्तमान में 23 एडिशन है। 23 में ध्यान रखना है फर्स्ट एडिशन कब आया था, सवाल ये बनेगा ध्यान रखना कि when was the first edition of DDC published. First edition आया था 1876 में। और उसके बाद लास्ट, लास्ट कौन सा भाई, ट्वेंटी थर्ड, तेईसवां एडिशन। तो ट्वेंटी थर्ड एडिशन कब आया था, 2011 में। कब आया था दोस्तों, 2011 के अंदर आया। तो एक तो पहला एडिशन का सवाल हमेशा पूछा जाता है कि DDC का फर्स्ट एडिशन 1876 आया था और पहले एडिशन में टोटल कितने पेज थे, तो आपको ध्यान रखना टोटल पेज थे 44। कितने पेज थे भाई, 44। और DDC का अंतिम जो है, ये अंतिम एडिशन जो होता है तेईसवां एडिशन, ये आया था आपके 2011 के अंदर। कब आया था दोस्तों, 2011 के अंदर आया था। अब हम बात करते हैं DDC का जो एवरेज एडिशन है, ध्यान रखना क्या दोस्तों, DDC का जो है एक एब्रिज एडिशन है। तो एब्रिज एडिशन के बारे में बात करते हैं तो एब्रिज एडिशन टोटल कितने हैं, तो ध्यान रखना एब्रिज एडिशन टोटल है आपके 15। कितने हैं भाई? 15 एडिशन, ध्यान रखना, ठीक है ना। सवाल अगर बन जाए कि टोटल एडिशन कितने हैं एब्रिज, तो एब्रिज एडिशन टोटल है आपके 15, जिसमें आपका फर्स्ट एडिशन अगर एब्रिज का पूछ ले तो एब्रिज में फर्स्ट एडिशन कब आया था, वो आया था 1895, अठारह सौ पंचानवे में। और लास्ट वा, लास्ट वा का मतलब होता है पंद्रहवा एब्रिज एडिशन, तो पंद्रहवा एब्रिज एडिशन आया था 2012 में। कब आया था? 2012 में। तो यहाँ पर आप बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जब सवाल पूछा जाता है कि DDC में टोटल कितने एडिशन है, तो DDC में 23 एडिशन है। फर्स्ट एडिशन आया था 1876 में और लास्ट तेईसवां एडिशन आया था 2011 में। लेकिन और पहले एडिशन में कितने पेज थे? 44। लेकिन जब सवाल बन जाए कि DDC में एवरेज एडिशन कितने होते हैं, तो एवरेज एडिशन 15 ही है और फर्स्ट एडिशन ऑफ एवरेज तो वो आया 1895 और लास्ट जो फिफ्टींथ जो एवरेज एडिशन आया था वो आया था 2012। कब आया था? 2012 में आया था। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं the DDC is the most widely used, DDC is the most widely used classification system in the world. दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली वर्गीकरण प्रणाली है। देखिए कई बार सवाल पूछा जाता है कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा, ठीक है ना भाई, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अगर आ, कौन सी वर्गीकरण पद्धति का यूज किया जाता है, मोस्ट यूज्ड, ठीक है ना भाई, मोस्ट यूज्ड, सबसे ज्यादा अगर वर्गीकरण पद्धति के यूज होता है वो होता है DDC में। अगर मान लो दो, दो क्लासिफिकेशन आ जाए, तो अगर मान लो कई बार परीक्षा के अंदर ऑप्शन आ जाए दो, तो ध्यान रखना एलसीसी भी आता है। वहां पूछ ले अगर दो आ जाए कैसे सबसे ज्यादा वर्गीकरण की पद्धति DDC एंड सीसी, ठीक है, या फिर ऑप्शन में आ जाए DDC एंड एलसीसी, तीसरा ऑप्शन आ जाए आपके DDC एंड यूडीसी, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना आपका आंसर होगा आपके DDC और एलसीसी। अगर सवाल पूछा जाए कि वर्ल्ड में कौन सी दो वर्गीकरण पद्धति सबसे ज्यादा यूज होती है, जब दो एक साथ में आ जाए तो आपको याद रखना एक तो DDC और दूसरा उसके साथ क्या हो जाएगा LCC, library of Congress classification. नहीं तो एक अगर पूछ लें तो ध्यान रखना है दुनिया में सबसे ज्यादा DDC वर्गीकरण पद्धति का यूज किया जाता है, ठीक है दोस्तों, और ये सबसे पुरानी भी है, ठीक है। अब उसके बाद में बात करते हैं अपन, हाँ, ठीक है दोस्तों, अब शुरुआत करते हैं थोड़ा DDC के बारे में। The Dewey Decimal Classification System is a general knowledge organization tool that is continuously revised to keep pace with knowledge. कि DDC प्रणाली एक सामान्य ज्ञान संगठन का क्या है भाई, एक उपकरण होता है जिसे ज्ञान के साथ तालमेल रखने के लिए लगातार संशोधित किया जाता है। इस प्रणाली की कल्पना वेरी इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, the system was conceived conceived by Melvil Dewey in 1873 and first published in 1876। तो ध्यान रखना है इस DDC के जो है कल्पना है, ध्यान रखना इस DDC की जो कल्पना है वो कल्पना कब शुरू हो गई थी, 1873 में ही शुरू हो गई थी। लेकिन इसका जो फर्स्ट एडिशन है, इसका फर्स्ट एडिशन कब पब्लिश हुआ था, तो इसका फर्स्ट पब्लिशन, फर्स्ट एडिशन जो है 1876 में पब्लिश हुआ था। कब हुआ था दोस्तों, 1876 में पब्लिश हुआ था। The DDC is published by OCLC. Very important question है दोस्तों। वर्तमान में DDC को किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है, OCLC। OCLC का मतलब होता है online computer library centre Inc. OCLC owns the copyright in the Dewey Decimal Classification and license the system for a variety uses. तो मतलब ये है कि वर्तमान में DDC का ध्यान रखना एट प्रेजेंट, ठीक है ना भाई, at present very important question है। एट प्रेजेंट जो DDC को जो है पब्लिश किया जाता है, तो DDC को वर्तमान में पब्लिश किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों, OCLC के द्वारा। तो ध्यान रखना OCLC के पास क्या है, कॉपीराइट है DDC को पब्लिश करने का। तो ये कई बार सवाल पूछा जाता है, ठीक है ना, ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर। तो OCLC के पास वर्तमान में कॉपीराइट है, किस लिए है, DDC को पब्लिश करने के लिए। किसको लिए भाई, DDC को पब्लिश करने के लिए। तो DDC OCLC online computer library centre Inc द्वारा प्रकाशित किया गया। OCLC DDC वर्गीकरण में सभी कॉपीराइट अधिकारियों का मालिक है। तो वर्तमान में कॉपीराइट अधिकारी का मालिक किसके पास है भाई, तो आधिकारिक मालिक जो है किसके पास है, वो है आपके DDC के, अपने OCLC के पास है, ठीक है ना। ये OCLC के पास ये अधिकार कब से है, तो ध्यान रखना ये अधिकार है 1988 से। वेरी इंपॉर्टेंट। कई बार सवाल आता है कि भाई DDC को प्रकाशित करने का जो कॉपीराइट है, ये कॉपीराइट कब से जो है OCLC के पास है, तो ध्यान रखना ये कॉपीराइट जो है DDC को प्रकाशित करने का, ये कॉपीराइट OCLC के पास सिंस 1988 है। ये KVS के अंदर आया था पिछली बार, ठीक है ना, अधिकार कब से है तो, तो ये कॉपीराइट एक्ट जो है OCLC के पास DDC को प्रकाशित करने का ये एट से है। और एक ध्यान रखना है कि DDC के अंदर, ठीक है ना, इन DDC, DDC के अंदर एक इंडेक्स का प्रयोग होता है, उस इंडेक्स का नाम रखना, ध्यान रखना है रिलेटिव इंडेक्स। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार परीक्षा में सवाल पूछा जाता है कि DDC, DDC के अंदर कौन सी इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है, तो आपका आंसर होगा, ध्यान रखना है, रिलेटिव इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है। तो DDC के अंदर ध्यान रखना है हमेशा रिलेटिव इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है भाई? रिलेटिव इंडेक्स का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, और एक ध्यान रखना है DDC के अंदर एक नोटेशन का प्रयोग किया जाता है। नोटेशन का मतलब क्या होता है? अंकन, ठीक है ना। नोटेशन का मतलब क्या होता है भाई? अंकन। वैसे नोटेशन दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है आपके प्योर नोटेशन, प्योर का मतलब शुद्ध अंकन, ठीक है, और दूसरा होता है मिक्स्ड नोटेशन। मिक्स्ड का मतलब होता है मिश्रित अंकन। प्योर का मतलब क्या होता है? शुद्ध अंकन, और मिश्रित का मतलब, मिक्स्ड का मतलब होता है मिश्रित अंकन। तो लेकिन ध्यान रखना है DDC के अंदर कौन सा नोटेशन का प्रयोग होता है? DDC के अंदर ध्यान रखना है प्योर नोटेशन का प्रयोग होता है। तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि प्योर नोटेशन का यूज कहां पर होता है, तो ध्यान रखना प्योर नोटेशन का प्रयोग कहाँ होता है भाई? तो प्योर नोटेशन, शुद्ध अंकन का प्रयोग जो है तो हमेशा किसमें होता है भाई? DDC में होता है। किसमें होता है? DDC में। और इसके अलावा एक और है RIC, राइडर इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन है। तो राइडर इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन और DDC के अंदर प्योर नोटेशन अर्थात शुद्ध अंकन का प्रयोग किया जाता है। और इंडेक्स कौन सी यूज होती है? रिलेटिव इंडेक्स का प्रयोग भी किसके अंदर किया जाता है भाई? DDC के अंदर किया जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम बात करते हैं the DDC is based on the classification system of W T Harris. DDC जो खुद है वो डब्ल्यू टी हैरिस के जो वर्गीकरण पद्धति है, जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है उसके ऊपर आधारित है। And the classification system of W T Harris is based on the philosophy of classification of Francis Bacon. ध्यान रखना। तो कुल मिला के जो सारी जो वर्गीकरण पद्धतियां हैं वो सबसे पहले फ्रांसिस बेकन शुरू हुई, उसके बाद डब्ल्यू टी हैरिस और उसके बाद DDC का उद्भव हुआ था। And in DDC the whole universe of knowledge was divided into ten main class. और आपको पता है DDC को हमेशा किसमें बांटा गया है भाई? टेन मेन क्लास, दस मेन क्लास के बारे में बांटा गया है। And again into ten classes, और फिर से उसको आगे दस क्लास और फिर से आगे दस क्लास। मतलब DDC का जो मेन क्लास है वो हमेशा आगे से आगे टेन मेन क्लास में उसके अंदर जो है बांटा गया था। ठीक है, अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट। देखिए वर्ल्ड में 10 प्रकार की क्लासिफिकेशन स्कीम होती है। There are 10 types of library classification scheme and today we are talking about the DDC and which is called the world's oldest classification scheme, जिसे दुनिया की सबसे पुरानी वर्गीकरण पद्धति कहते हैं। तो जब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, चाहे सीसी की हो, चाहे DDC की हो, चाहे यूडीसी की हो, जब इनका मैपिंग तैयार हो रहा था, क्या तैयार हो रहा था दोस्तों? मैपिंग, ठीक है। जब इनका मैपिंग तैयार कर रहे थे DDC के जो जितने भी मेन क्लास बनाए जा रहे थे, तो DDC की मैपिंग में तीन जो है चरण हुए थे, तीन स्टेप में पूरा हुआ था। तो DDC में ध्यान रखना, ये जो काम है तीन समरी में पूरा हुआ था। कितने समरी में हुआ था? तीन समरी। तो ये सवाल भी आता है, how many summary of DDC? DDC में कितनी समरी है भाई? तीन समरी है, जिसमें पहली समरी, तो पहले समरी में इन्होंने जो है सब्जेक्ट्स को किसमें डिवाइड किया था? मेन क्लास में। किसमें डिवाइड किया था दोस्तों? मेन क्लास में किया था। सेकंड समरी में इन्होंने किसमें डिवाइड किया था? डिवीजन। ये तो हो गया दस मेन क्लास, ये डिवीजन कितने हो गए? सौ। कितने हो गए दोस्तों? सौ डिवीजन हो गए। और थर्ड समरी में इन्होंने किसमें डिवाइड किया था? एक हजार सेक्शन में। किसमें भाई? एक हजार सेक्शन में इन्होंने क्या किया था? इन्होंने किया था, क्या बोलते हैं कि सर इन्होंने जो है सब्जेक्ट को डिवाइड किया था। तो ध्यान रखना, there are three types of summary, तीन प्रकार की जो समरी होती है, जिसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि पहली जो समरी होती है जिसके अंदर इन्होंने टेन मेन क्लास में डिवाइड किया, फिर सेकंड समरी में इन्होंने हंड्रेड डिवीजन में डिवाइड किया और थर्ड समरी में इन्होंने वन थाउजेंड सेक्शन में डिवाइड किया था। दोस्तों, जो भी तेलंगाना स्कूल लाइब्रेरियन की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ, ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो प्रीवियस ईयर का पेपर हम अगर एनालिसिस अगर अगर, अगर आपके पास है 2017 वाला, उस पेपर को आप एनालिसिस कीजिए। उस पेपर में इस टॉपिक में से फोर क्वेश्चन आए थे, चार क्वेश्चन जो पूछे गए थे, जो अभी हम लास्ट में एनालिसिस करेंगे। वो सवाल किस प्रकार के थे अभी उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले हमारे इस क्लास को लाइक कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए और कमेंट करने के बाद जो है आप जो है मैं जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी अच्छी अच्छी जो वीडियोस आपको मिलेगी। और मेरे से बात करने के लिए नंबर है eight nine four nine double nine two three six one, ये मेरे नंबर है, इस पे कभी भी आप बात कर सकते हो, eight nine four nine double nine two three six one.
स्पेशली हमने we have already started a special batch of library और information science for Telangana Gurukul school librarian. हमने बिल्कुल स्पेशली बैच शुरू कर दिया है और बहुत बहुत सारे बच्चे तेलंगाना से आ रहे हैं, बातचीत हो रही है और they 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 like our content also. वे हमारे कंटेंट को सबसे ज़्यादा उनको पसंद आ रहा है और वो ज़्यादा से ज़्यादा इस कंटेंट को जो है नोट्स बनाकर पढ़ रहे हैं ताकि जो है उनको जल्दी से कोर्स कंप्लीट हो और उसके बाद जो हमारे टेस्ट सीरीज भी उनको मिल जाए। ठीक है, तो hierarchy is the most important features of DDC system. ध्यान रखना, कई बार सवाल आ जाता है कि what is the most important feature of the DDC, तो DDC की मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है? हिरार्की। क्या होता है दोस्तों? हिरार्की होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अभी आपने देखा होगा कि DDC की जो तीन समरी होती है, अब आपको ध्यान रखना DDC की जो तीन समरी होती है इसमें आपको याद कौन सी करनी है, तो आपको ध्यान रखना एक तो मेन क्लास आपको याद होनी चाहिए और दूसरा आपका जो है डिवीजन आपको याद होना चाहिए। कम से कम दो समरी आपको याद होनी चाहिए क्योंकि तीसरी बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, वन थाउजेंड याद नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपको हंड्रेड तक तक तो आपको याद करनी है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको समरी फर्स्ट मेन क्लास और सेकंड समरी हंड्रेड डिवीजन ये आपको याद करना है। अब कैसे याद किया जाता है मैं इसकी ट्रिक बताता हूं आपको, ठीक है। ये आपकी है फर्स्ट समरी, तो फर्स्ट समरी में ये ध्यान रखना इसके अंदर टेन मेन क्लास होते हैं। कितने मेन क्लास होते हैं? टेन मेन क्लास होते हैं। और एक चीज ध्यान रखना, टेन मेन क्लास कहाँ से शुरू होता है? ट्रिपल जीरो से। ट्रिपल जीरो से शुरू हो गए और कहाँ खत्म होंगे? नौ सौ से। ये आपको ध्यान रखना है कि DDC की जो फर्स्ट समरी है जिसका नाम है टेन मेन क्लास, ये टेन मेन क्लास जो शुरू होती है ट्रिपल जीरो से और खत्म हो जाएगी आपके नौ सौ से। एक मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं, इस ट्रिक को याद कर लेना अच्छे तरीके से। ट्रिक क्या है? सिंपल सी है, जी पी आर एस लपटा एल पी टी ए और उसके बाद क्या हो जाएगा एल एच। ध्यान रखना ये ट्रिक मैंने बता दी, इस ट्रिक को याद कर लेना, दो सवाल आपके आराम से सही हो जाएंगे एग्जाम में। जी पी आर एस लपटा L H, G P R S लपटा एल एच। अगर आपको ये याद हो गया, चार पांच बार बोलोगे ना जी पी आर एस लपटा एल एच, तो आपको पता चल जाएगा। पहला है आपके जी, तो जी से क्या हो जाएगा आपके जनरल वर्क हो जाएगा। तो ये ध्यान दीजिए, जी से क्या हो जाएगा जनरल वर्क हो जाएगा। ये आपके ट्रिपल जीरो, क्या हो गया ट्रिपल जीरो पहला हो गया। उसके बाद पी, तो पी से याद रखना आपके पी से क्या हो जाएगी फिलोसॉफी, फिलोसॉफी क्या हो जाएगा फिलोसॉफी एंड साइकोलॉजी, ये हो गया आपके हंड्रेड पर। ये रहा फिलोसफी और साइकोलॉजी हो गया। जी पी आर, तो आर से क्या हो जाएगा? रिलीजन। क्या हो जाएगा दोस्तों? आर से हो जाएगा रिलीजन, तो रिलीजन पे क्या हो जाएगा? Two hundred. G P R S, तो तीसरा और चौथा, फिर उसके बाद होता है एस, एस से क्या हो जाएगा दोस्तों? सोशल साइंस, तो सोशल साइंस कब आती है? थ्री हंड्रेड पे। ठीक है भाई, रिलीजन हो गया, सोशल साइंस हो गया। फिर उसके बाद हम बात करते हैं लपटा एल, एल से क्या हो जाएगा आपके? लैंग्वेज, तो लैंग्वेज में क्या हो गया आपके? फोर हंड्रेड। क्या हो गया? फोर हंड्रेड, ये रहा फोर हंड्रेड। फिर एल लपटा पी, पी से क्या हो जाएगा? प्योर साइंस, तो प्योर साइंस कितना हो गया? फाइव हंड्रेड पे हो गया, ये रहा फाइव हंड्रेड प्योर साइंस। फिर उसके बाद टी, टी से क्या हो जाएगा? टी से आपके हो जाएगा टेक्नोलॉजी, टी से क्या हो जाएगा? टेक्नोलॉजी सिक्स हंड्रेड पे। फिर लपटा ए, ए पे क्या हो जाएगा? आर्ट्स एंड रिक्रिएशन, ए से क्या हो जाएगा? आर्ट्स एंड रिक्रिएशन। फिर उसके बाद एल, एल से क्या, ये हो गया आपके सेवन हंड्रेड पर। फिर एल से क्या हो जाएगा आपके? लिटरेचर, तो लिटरेचर में क्या हो जाएगा आपके? आठ सौ पे लिटरेचर हो जाएगा। फिर उसके बाद हम बात करते हैं एच, एच से क्या हो जाएगा? हिस्ट्री। क्या हो जाएगा दोस्तों? हिस्ट्री। और हिस्ट्री में ध्यान रखना आपका क्या हो जाएगा? नाइन हंड्रेड। क्या हो जाएगा दोस्तों? नाइन हंड्रेड हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक बहुत अच्छा ट्रिक मैंने बनाया है, तो आपको बहुत आसान हो जाएगा, ताकि आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अगर मान लो कोई भी पूछा जाता है तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये शुरू कहाँ से होती है, ट्रिपल जीरो से शुरू होती है मेन क्लास, जो नौ सौ से चलती है। तो अपने ट्रिक क्या है, तो ट्रिक आपको याद रखना है जी पी आर एस लपटा एल पी टी ए और L H, G P R S लपटा एल एच, ध्यान रखना। जी से हो जाएगा जनरल वर्क, पी से हो जाएगा फिलोसॉफी साइकोलॉजी, आर से हो जाएगा रिलीजन, एस से हो जाएगा सोशल साइंस, एल से हो जाएगा लैंग्वेज, प्योर से हो जाएगा पी से प्योर साइंस, टी से टेक्नोलॉजी, ए से arts and recreation, art and recreation, L से हो जाएगा आपके लिटरेचर और एच से हो जाएगा आपके हिस्ट्री। क्या हो जाएगा दोस्तों? हिस्ट्री हो जाएगा। इस ट्रिक से याद कर लेना दोस्तों, कभी नहीं भूल पाओगे आप, ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता चल गया ट्रिपल जीरो से आपकी फर्स्ट समरी है, ये याद होगी जो 900 से चलेगी। ये रहा देखो G P R S G फिर ये पी, फिर ये आर, फिर ये एस, फिर एल, फिर पी, फिर टी, फिर ए, लपटा, जीपीआरएस लपटा, फिर एल और फिर एच, ध्यान रखना जीपीआरएस लपटा एल एच। ये ट्रिक है, इस ट्रिक के माध्यम से आपके क्या हो गए, दस मेन क्लास आपको याद हो गए आपके। ठीक है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना दो समरी तो कम से कम याद करनी है, एक तो टेन मेन क्लास और दूसरी जो हंड्रेड डिवीजन वाली याद करनी है। तो पहली समरी याद हो गई है, अब आपको सेकेंड समरी भी याद करवाते हैं। ठीक है, अब सेकेंड समरी में सबसे पहले हम शुरू करते हैं आपके जी पर। तो जी पर क्या हो जाए, हमारे ट्रिक क्या है, जी, जी पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जनरल वर्क भी लिख देना, इसमें जनरल, जनरल वर्क भी आता है, ध्यान रखना। ठीक है, तो पहला जो मेन क्लास है आपके जी जनरल वर्क होता है। अब जनरल वर्क में ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट आता है ये लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस। इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना दोस्तों, ये कई बार सवाल पूछा जाता है। भाई आप लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस पढ़ रहे हो तो आपको कम से कम ये पता तो होना चाहिए कि भाई DDC में लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस के लिए कौन सा मेन क्लास है। तो DDC में ध्यान रखना मेन क्लास होता है जीरो ट्वेंटी, कौन सा होता है भाई जीरो ट्वेंटी। जबकि सीसी में कौन से होता है मेन क्लास LIBRARY SCIENCE में, तो सीसी में ध्यान रखना दो होता है, क्या होता है, दो होता है LIBRARY SCIENCE के लिए। कोलन क्लासिफिकेशन में मेन क्लास टू होती है, और जबकि ध्यान रखना है DDC में मेन क्लास लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस के लिए जीरो ट्वेंटी होती है। तो एक तो आपको इसका याद रखना है अच्छे तरीके से। ठीक है दोस्तों, फिर जी हो गया, फिर हो गया आपके स्ट्रक्चर के अनुसार जीपीआरएस दो सौ पे हो जाएगा पी। ठीक है, पी से आपका फिलोसॉफी, तो पहले हंड्रेड पे ध्यान रखना, हंड्रेड पे कौन सा सब्जेक्ट आता है, फिलोसॉफी, इसको अंडरलाइन कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। अपना स्ट्रक्चर है जीपीआरएस, जी पे ट्रिपल जीरो आ रहा है, पी पर हंड्रेड आ रहा है, तो हंड्रेड पे पहले आ जाएगा फिलोसॉफी और उसके बीचों बीच डेढ़ सौ पे क्या आएगा आपके साइकोलॉजी आएगा। क्या आएगा दोस्तों, साइकोलॉजी। ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। तो जीपीआरएस, पी में फिलोसॉफी और साइकोलॉजी, तो पहले ध्यान रखना पी के बाद एच आ रहा है और यहाँ एस आ रहा है, तो अल्फाबेटिकल पहले क्या आता है, एच आता है, तो पहले फिलोसॉफी आएगा और फिर उसके बाद क्या आएगा भाई, जो है साइकोलॉजी आएगा। ठीक है, उसके बाद तीसरा ट्रिक हमारा ये था जीपीआर, तो तीसरा जो ट्रिक के हिसाब से आर, आर फॉर क्या हो गया भाई, रिलीजन, तो क्या हो जाएगा आपके रिलीजन। अब रिलीजन में मुझे तो कोई इंपॉर्टेंट लगता नहीं है, कहीं इसमें से कभी सवाल नहीं पूछे जाते हैं, ध्यान रखना, तो इसमें आपको कोई ज़्यादा नहीं पूछेंगे।
G P R R R R हो गया G P R S G P R S तो चौथा हो गया एस तो एस में 300 पे और एस से क्या हो जाएगा आपके सोशल साइंसेस। अब सोशल साइंस में इंपॉर्टेंट बता रहा हूं मैं, सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना धारा तीन सौ सत्तर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धारा तीन सौ सत्तर पे कौन सा सब्जेक्ट आता है? एजुकेशन। एजुकेशन का मतलब क्या हो गया दोस्तों? शिक्षा हो गई। क्या होगी दोस्तों? शिक्षा हो गई। तो जम्मू कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर हट गई है, अब वहां पर हर एक वर्ग के जो विद्यार्थियों को आसानी से शिक्षा मिलेगी। तो ध्यान रखना, इसको याद करने का एक ही तरीका है, धारा तीन सौ सत्तर किससे जुड़ी हुई है? ये शिक्षा से जुड़ी हुई है। किससे जुड़ी हुई है भाई? जो है शिक्षा से जुड़ी हुई है। तो ये ध्यान रखना आपको तीन सौ सत्तर पे, ठीक है। अब हम पढ़ रहे हैं, देखो आपको पता है कि G P R S, S से सोशल साइंस है। अब सोशल साइंस आते ही आपको ध्यान रखना है, अगर मान लो ऑप्शन में तीन सौ दस, तीन सौ बीस, तीन सौ तीस, तीन सौ चालीस आ जाता है, तो सोशल साइंस आते ही आपको पता होगा कि भाई तीन सौ पे आता है, तो तीन सौ दस से शुरू होगा, तो दस, बीस, तीस, चालीस, पचास पर हमेशा जो भी सब्जेक्ट होंगे ना वो सोशल साइंस, सोशल साइंस के होंगे। तो एक तो ध्यान रखना है तीन सौ बीस पे क्या आएगा? पॉलिटिकल साइंस, और तीन सौ तीस पे क्या हो जाएगा? इकोनॉमिक्स, और तीन सौ चालीस पे क्या हो जाएगा? लॉ। क्या हो जाएगा? लॉ, ध्यान रखना। तो और तीन सौ दस पे क्या हो जाएगा? स्टैटिस्टिक्स। तो समझ लीजिए आप ट्वेल्थ आर्ट्स के स्टूडेंट हो और आपने ये तीन विषय लिए थे बीए बैचलर के अंदर। पहला लिया था स्टैटिस्टिक्स, दूसरा आपने लिया पॉलिटिकल साइंस, तीसरा लिया इकोनॉमिक्स और चौथा लिया है जो है लॉ। तो मैंने एक ट्रिक बनाई थी स्पेल। क्या बनाई थी? स्पेल। स्पेल का मतलब पहले एस का मतलब स्टैटिस्टिक्स, दूसरे पी का मतलब पॉलिटिकल साइंस, ई से इकोनॉमिक्स और एल से लॉ। क्या हो जाएगा भाई? लॉ। तो मैंने सोशल साइंस के चार सब्जेक्ट के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई थी, मैंने जो याद किया था वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको ध्यान रखना है G P R S, S से सोशल साइंस, तीन सौ सत्तर धारा, तो ये तो याद हो गया आपको। तीन सौ तीन सौ सत्तर धारा किससे संबंधित है? तो आपके शिक्षा से संबंधित है, एजुकेशन हो जाएगा। अब सोशल साइंस के जो चार सब्जेक्ट है, अब सोशल साइंस किसमें आता है? आर्ट्स में। तो आर्ट्स में मैंने चार सब्जेक्ट लिए थे और चार सब्जेक्ट का एक फॉर्मूला बनाया था एस पी ई एल। क्या बनाया था भाई दोस्तों? S P E L. S का मतलब होता है स्टैटिस्टिक्स, पी से पॉलिटिकल साइंस और ई से इकोनॉमिक्स और एल से लॉ। क्या हो गया भाई? लॉ हो गया आपके। तो इस तरीके से आपको ये चार सब्जेक्ट अच्छी तरीके से याद करना। तो मैंने स्ट्रिक बना दी थी उस समय, मैंने कहा मैं बारहवीं में आर्ट्स, आर्ट्स का स्टूडेंट रहा था और आर्ट्स में मैंने चार सब्जेक्ट लिए थे, वो लिए थे स्पेल। क्या करना? स्पेल। ठीक है दोस्तों।
अब उसके बाद हम बात करते हैं 400 पे जीपीआरएस लपटा। तो लपटा में क्या आ रहा है, एल आ रहा है, तो एल में क्या हो जाएगा, लैंग्वेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, लैंग्वेज हो जाएगा। अब लैंग्वेज में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको एक तो इंग्लिश लैंग्वेज है, अब इसको बहुत ज़्यादा इजी, एक अगर याद करोगे ना तो लैंग्वेज और लिटरेचर आपको दोनों याद हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, दोनों याद हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रखना आपको 400 पे लिटरे 400 पर लैंग्वेज आता ना तो 800 पर लिटरेचर आता। क्या आता दोस्तों, लिटरेचर आता। जैसे मान लीजिए आपको पता है 800 नंबर पे लिटरेचर आता है लास्ट में, तो जैसे मान लो यहाँ पर 420 पर क्या है, इंग्लिश लैंग्वेज है, तो वहां पर 820 पर क्या हो जाएगा, इंग्लिश लिटरेचर है। जैसे यहाँ पर 430 पर क्या है, जर्मन है, तो वहां पर 830 पर क्या हो जाएगा, जर्मन लिटरेचर हो जाएगा। जैसे यहाँ पर 440 पर फ्रेंच लैंग्वेज है, तो वहां पर क्या हो जाएगा, फ्रेंच लिटरेचर हो जाएगा। लेकिन इसमें ज्यादा वैसे पूछा नहीं जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जीपीआरएस लपटा एलपी। एलपी में ये ध्यान रखना है, पी, पी से याद रखना आपको प्योर साइंस, ध्यान रखना। एक चीज ध्यान रखना है, जब भी आपका प्योर साइंस वर्ड आता है 500 पर आपको ये तो पता चल जाएगा कि जीपीआरएस लपटा एलएच लपटा एलपी, प्योर से याद हो जाएगा आपको कि प्योर से क्या होता है, प्योर से होता है प्योर साइंस। अब प्योर साइंस आते ही आपको दिमाग में याद होना चाहिए कि प्योर साइंस के अंदर सारे साइंस के सब्जेक्ट होंगे। क्या होंगे दोस्तों, साइंस के सब्जेक्ट होंगे। और साइंस के सब्जेक्ट कहां से, 500 पर साइंस के सब्जेक्ट साइंस आता है तो सब्जेक्ट कहां से शुरू हो गए, 510 से 590 तक। तो ध्यान दीजिए 510 पर सबसे पहले क्या आता है, मैथमेटिक्स। सबसे पहले सबसे भारी सब्जेक्ट आता है, सबसे हार्ड सब्जेक्ट कौन सा माना जाता है, मैथमेटिक्स। तो याद रख लेना मैथमेटिक्स सबसे पहले आता है क्योंकि सबसे हार्ड माना जाता है। फिर 520 पे क्या आता है, एस्ट्रोनॉमी। क्या आता है, एस्ट्रोनॉमी। 530 पे क्या आता है, फिजिक्स। 540 पे क्या आता है, केमिस्ट्री। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री ये दोनों साथ में आता है। क्या किसमें आता है भाई, दोनों साथ में आता है, क्योंकि ये 30-40 का रेशियो है इनका। किसका रेशियो है भाई, मैंने तो इस ट्रिक से याद किया था, मैंने कहा देखो मैथमेटिक्स तो याद हो जाएगा क्योंकि ये सबसे भारी सब्जेक्ट है और प्योर साइंस में सबसे पहले आएगा। तो प्योर साइंस किस पे आता है, 500 नंबर है उसका, तो 510 शुरू होते ही मैथमेटिक्स आएगा। फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री साथ में रहती है हमेशा, तो 30-40, तो 530 पे फिजिक्स और 540 पर केमिस्ट्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, केमिस्ट्री हो जाएगा। अब उसके बाद करते हैं ये ये आया था केवीएस के अंदर, ये सवाल केवीएस के अंदर पूछा गया था 2018 वाले पेपर में। जब केवीएस का 2018 वाला पेपर हुआ था उसमें ये पूछा था कि 570 पे कौन सा आता है, तो 570 पे आएगा बायोलॉजी, 580 पे आएगा बोटनी और 590 पे आएगा जूलॉजी। तो ये तीनों पास पास में है, ध्यान रखना।
बायोलॉजी, बॉटनी, जूलॉजी, बीबीजे याद रखना। इसकी ट्रिक क्या आ जाएगी? बीबी जेड, क्या आ जाएगा? बीबी जेड हो जाएगा। ये केवीएस पूछा था, केवीएस 2018 वाला, जो मैंने 2018 का एग्जाम हुआ था और उसका रिटर्न भी मैंने क्लियर किया था, इंटरव्यू तक भी पहुंचा था। 22 फरवरी 2019 में इंटरव्यू हुआ था केवीएस का, हालांकि फाइनल में नहीं हो पाया था मेरा, लेकिन दिल्ली के अंदर इसका इंटरव्यू हुआ था, उस वाले पेपर में ये पूछा गया था। तो 70 पे बायोलॉजी, 80 पर बॉटनी और 90 पर क्या हो जाएगा आपके जूलॉजी हो गया। तो याद करने की ट्रिक क्या है, तो सबसे पहले ध्यान रखना आपको कि 500 पे क्या आता है, प्योर साइंस। तो प्योर साइंस में सबसे पहले सबसे भारी सब्जेक्ट आएगा सबसे पहले, तो 500 के बाद क्या हो जाएगा 510। तो 510 में सबसे भारी सब्जेक्ट क्या है भाई, मैथमेटिक्स। और उसके बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री हमेशा साथ में होता है। फिजिक्स केमिस्ट्री का मतलब 30-40 का रेशियो, 530 पे फिजिक्स और 540 पर केमिस्ट्री। फिर उसके बाद 70 80 90 लास्ट में तीन ही होते हैं, क्योंकि 570 80 590, क्योंकि उसके बाद 600 तो आगे आगे आ जाएगा जी, लपटा एल पी टी टेक्नोलॉजी आ जाएगी। तो 70 पर बायोलॉजी, 80 पर बॉटनी और 90 पर आपका क्या हो जाएगा, जूलॉजी हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, जूलॉजी। इसमें से एक सवाल आपके हर कंपटीशन में पूछा जाता है, ये विशेष आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों 600। तो 600 पे क्या आता है आपके लपटा एल पी टी, टी से याद रखना है टेक्नोलॉजी। क्या रखना है भाई, टेक्नोलॉजी। देखिए टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनमें से सवाल अभी राजस्थान थर्ड ग्रेड वाले पेपर में भी आया था। तो अब टेक्नोलॉजी में याद रखना है, टेक्नोलॉजी में टेक्निकल चीजें होती है। टेक्निकल चीजें का मतलब होता है मेडिकल और हेल्थ। सबसे पहले ध्यान रखना, आजकल हम टेक्निक, आज हम एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो है पैसा किस में खर्च होता है, मेडिकल में खर्च होता है। तो टेक्नोलॉजी में सबसे पहला खर्च किसका होगा भाई, मेडिकल का। फिर उसके बाद 620, 620 में क्या आएगा, इंजीनियरिंग आएगा, और 630 वो हो जाएगा आपके एग्रीकल्चर। क्या हो जाएगा, एग्रीकल्चर हो जाएगा। तो सबसे ज्यादा खर्चा होता है मेडिकल में, उसके बाद जो है फिर खर्चा होता है इंजीनियरिंग करने में। किसमें भाई, इंजीनियरिंग करने में खर्चा होता है। फिर उसके बाद हो जाएगा आपके एग्रीकल्चर। क्या हो जाएगा दोस्तों, एग्रीकल्चर। ये तीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी का जमाना हम यूज करते हैं, लेकिन आजकल सबसे ज्यादा पैसा मेडिकल साइंस में खर्चा होता है। तो 610 पर मेडिकल हेल्थ, 620 पर मेडिकल के बाद इंजीनियरिंग में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, 620 पे इंजीनियरिंग, और 630, 630 पे क्या हो जाएगा, एग्रीकल्चर। फिर लास्ट में ना मेडिकल बचा है ना एग्री सॉरी इंजीनियरिंग बचा है, तो लास्ट में 630 पे क्या हो जाएगा, एग्रीकल्चर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, एग्रीकल्चर हो जाएगा। ये तीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं।
फिर 700 पे आता है आ, लपटा, टी ए ए हो गया। तो ए पे होता है art and recreation. Art and recreation का मतलब होता है कला और मनोरंजन। क्या होता है दोस्तों? कला और मनोरंजन की बात है। तो जब हम जो है यहाँ पर बात करते हैं 700 पर कला और मनोरंजन। अब कला और मनोरंजन, मनोरंजन का मतलब क्या आता है? पेंटिंग करना, ड्राइंग करना, फोटोग्राफी फोटोग्राफी करना, स्पोर्ट्स करना, ये सब किसमें आते हैं? ये आर्ट एंड रिक्रिएशन में आते हैं। तो कला और मनोरंजन में एक चीज ध्यान रखना आपको, सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, 740 पे, 40 पे तो क्या हो जाएगी? ड्राइंग हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ड्राइंग। और 750, 50 में पहला अक्षर क्या आ रहा है? प आ रहा है। प से पेंटिंग याद रखा था मैंने, क्या याद रखा था? प से पेंटिंग याद रखना, ठीक है ना भाई। तो 740 पे ड्राइंग हो गई। देखो पहले ड्राइंग होगी, क्योंकि ड्राइंग में एबीसीडी में पहले डी आता है, डी ड्राइंग, पहले ड्राइंग हो जाएगी फिर पेंटिंग हो जाएगी। तो चालीस, सात सौ चालीस में ड्राइंग हुई और 50 में पेंटिंग, 50 से प से पेंटिंग, मैंने ऐसे याद रखा था, प पेंटिंग, 50 में पेंटिंग हो जाएगा आपके, ठीक है। क्योंकि ये मनोरंजन वाली चीजें हैं, तो आपको जैसे ही वहां पर वर्ड आएगा पेंटिंग, तो पेंटिंग वर्ड क्या होता है? ये कला और मनोरंजन की चीजें है। तो आपको पता है कला और मनोरंजन के लिए कौन सा चिन्ह आएगा? 700। अब 700 में एक ऑप्शन तो मिल जाएगा, या तो 740 होगा या 750 होगा। तो पेंटिंग से 50 याद रख लेना, 750 में क्या होगा? पेंटिंग हो जाएगा। उसके बाद लास्ट में 3, उसके बाद हम कहीं घूमने जाते हैं तो सबसे पहले फोटोग्राफी करते हैं। क्या करते हैं भाई? सेल्फी वगैरह लेते हैं। पहले फोटोग्राफी करेंगे, फोटोग्राफी करते करते किसी ने म्यूजिक बना दिया था, बजा दिया था, तो उसके बाद हमने म्यूजिक पे डांस किया और फिर लास्ट में फिर हमने क्या किया भाई? स्पोर्ट्स गेम्स खेले थे। क्या खेले थे भाई? स्पोर्ट्स गेम्स खेले थे। तो लास्ट में हमने सबने फोटोग्राफी का आनंद लिया। फोटोग्राफी लेते हुए किसी ने म्यूजिक बजा दिया 80 पे, और उसके बाद 90 पर फिर म्यूजिक के बाद हम लास्ट में गेम्स स्पोर्ट्स खेलने लगे थे। तो ध्यान रखना, तो 770 पे फोटोकॉपी, 80 पे म्यूजिक और 90 पे आपका स्पोर्ट्स एक्टिविटी हो जाएगा। फिर होता है 800, 800 पे क्या हो जाएगा? एल एच। तो देखो एल फॉर क्या हो गया? लिटरेचर हो गया, और एल फॉर लैंग्वेज भी होता है। तो मैंने कहा ना, देखो 820 पे क्या है? इंग्लिश लिटरेचर है, तो वहां पर 420 में क्या होगा? इंग्लिश लैंग्वेज। 830 में क्या होता है? जर्मन लिटरेचर, तो 430 पर क्या होगा? जर्मन लैंग्वेज, ठीक है ना। और 840 में क्या होता है यहाँ पर? फ्रेंच लिटरेचर, वहां पर 440 में क्या होगा? फ्रेंच लैंग्वेज। 850 में इटालियन लिटरेचर, वहां पर क्या होगा? 450 में वो हो जाएगा आपके इटालियन लैंग्वेज हो गया। तो आपको पता है कि 400 पर लैंग्वेज आता है और 800 पर लिटरेचर आता है, तो वहां वो नंबर फिक्स है।
वहां हो जाएगा आपके इंग्लिश लैंग्वेज, और यहाँ पर हो जाएगा 820 पर जो है इंग्लिश लिटरेचर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? इंग्लिश लिटरेचर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। वहां पर 460 पे क्या है? स्पेनिश लैंग्वेज, और यहाँ पर 860 पे जो हो जाएगा स्पेनिश लिटरेचर। वहां है 470 पे क्या है? लैटिन लैंग्वेज, या 870 पे क्या हो जाएगा? लैटिन लिटरेचर हो जाएगा। इस तरीके से आपका कॉम्बिनेशन बैठेगा। ठीक है, उसके बाद लास्ट में होता है एल एच। एच के अंदर यह ध्यान रखना हिस्ट्री, तो ध्यान रखना आपको हिस्ट्री किस पे आती है? 900 पे हिस्ट्री आती है। तो हिस्ट्री में ये चीज ध्यान रखना, एक आपका सबसे ज्यादा है हिस्ट्री ऑफ एशिया, तो ध्यान रखना हिस्ट्री ऑफ एशिया किस पे आता है? 950 पे आता है। किस पे आता है दोस्तों? 950 पे आता है। तो हिस्ट्री ऑफ एशिया जो है वो आपके किस पे आएगा भाई? 950 पे आएगा। कहां पर आएगा? 950 पे आएगा हिस्ट्री ऑफ एशिया। तो हिस्ट्री ऑफ एशिया जो है वो आपको 950 नंबर पे आएगा। ठीक है, ये आपके ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपके ये दो समरी याद हो गए आपके। तो पहली समरी याद हो गई आपको जीपीआरएस लपटा एलएच, और सेकंड समरी मैंने आपको पूरी तरीके से बता दिया। एक तो 500 पे प्योर साइंस आता है, एक आपको 600 पे टेक्नोलॉजी है, एक आपको 700 पे आर्ट एंड रिक्रिएशन है, एक आपको सोशल साइंस याद रखना है ठीक 300 पे, जिसमें एजु शिक्षा 370 370 धारा, ये इंपॉर्टेंट है, यहीं से हमेशा सवाल बनते हैं। अब बात करते हैं हम थर्ड समरी की। देखिए थर्ड समरी बहुत ज्यादा हार्ड होती है, एक हजार याद नहीं कर सकते, सौ तक तो, तो हम याद कर सकते हैं भाई। फर्स्ट समरी में दस मेन क्लास होगी, सेकंड समरी में हंड्रेड डिवीजन होगी। अब थर्ड समरी में एक हजार सेक्शन याद नहीं होते, इसलिए आपको ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। अगर मान लो कोई सवाल आ भी जाए, एक आधी कोई सवाल है वो किसी से नहीं होगा, अगर कोई अटेंड करेगा तो डेफिनेटली वो गलत होगा, क्योंकि अगर इसको पढ़ने में अगर वो जो है एक हजार सेक्शन को कैसे पढ़ेगा, ये पॉसिबल है नहीं। इसलिए आपको थर्ड समरी में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये आज जो है ये हमारे DDC की पहली क्लास है और ये पहला पार्ट है। हम अगली क्लास के अंदर DDC के अंदर बहुत सारे टेबल्स का प्रयोग होता है, DDC के अंदर 23 एडिशन होता है। एक एक एडिशन को हम बहुत ज़्यादा गहराई से पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा डीपली से पढ़ेंगे, ताकि क्या होता है कि उनको अच्छी तरीके से जो है समझ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और Telangana Gurukul स्कूल librarian की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को ये कहना चाहता हूँ कि आप जल्दी से अपना कोर्स करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके पास बहुत कम टाइम है, ठीक है ना। और आपका जो सिलेबस है is quite lengthy, your syllabus is quite lengthy because your syllabus has been divided into ten units. आपका सिलेबस 10 यूनिट में डिवाइड किया गया है, तो जो है तो आपको बहुत ज़्यादा समय लगेगा, इसलिए डेली जो है आप शुरू कर दीजिए। और सबसे बड़ी बात है, सबसे पहले आप आपका यूनिट फाइव है क्लासिफिकेशन कैटलॉगिंग है, इस पार्ट को ज़्यादा पढ़िए, क्योंकि आज जो मैं DDC पढ़ा रहा हूँ, आज मैंने केवल मेन मेन अगर हम बात करें तो DDC में सिर्फ मैंने आज मेन क्लास के बारे में बताया था, मेन क्लास कैसे याद की जाती है। इस मेन क्लास से भी बहुत सारे सवाल आए थे पुराने पेपर में। तो पहला सवाल है भाई, in DDC library science is classed under, ये गुरुकुल स्कूल librarian 2017 के अंदर पेपर आया था। तो DDC में LIBRARY SCIENCE के लिए कौन सा मेन क्लास होता है, मैंने अभी बताया था जीरो ट्वेंटी होता है। कौन सा होता है भाई, जीरो ट्वेंटी होता है। Dewey Decimal Classification twenty third edition, तेईसवां एडिशन कब पब्लिश हुआ था, मैंने बताया था तेईसवां एडिशन 2011 में, 2011 में पब्लिश हुआ था। ये भी गुरुकुल स्कूल librarian 2017 वाला 2017 में आया था। अगला क्वेश्चन है इन DDC मेन क्लास 323, ये सबसे खतरनाक सवाल है भाई, ये ये बहुत ज्यादा डीपली आ गया है, लेकिन ये जो 323 है ना, ये आपके थर्ड समरी में से आया। अब देखो दोस्तों, ये सवाल तो पूछा गया, मानता हूं मैं एग्जाम के अंदर आया, लेकिन मैं ये मानता हूं कि ये जो, जो थर्ड समरी आपका सेक्शन है, इसके अंदर एक हजार, एक हजार, अब इसको एक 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 को याद करोगे तो ये संभव नहीं हो पाएगा। तो ऐसा सवाल हमेशा स्टूडेंट से गलत हो जाता है। एक सवाल आ गया मान ला, माना कि, लेकिन अगर आप एक वन थाउजेंड थर्ड समरी आप याद नहीं कर सकते तो इसका जो आंसर होगा आपके सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स होगा। क्या होगा, राइट्स। लेकिन इतना डीप सवाल नहीं आना चाहिए, लेकिन दिया है तो अब इतना कौन ज्यादा पढ़ेगा। ठीक है दोस्तों। In DDC agriculture, yes agriculture मैंने बताया था आपको, इंजीनियरिंग और एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर क्या हो जाएगा, ये टेक्निकल टेक्नोलॉजी में आता है, तो टेक्नोलॉजी किस में आता है, 600 पे आता है आपके, तो मैंने बताया था टेक्नोलॉजी आ गया 600 पे, टेक्नोलॉजी आपको पता है टेक्नोलॉजी में सबसे हो गया मेडिकल हो गया 610, 620 पे इंजीनियरिंग हो जाएगा और 630 पे क्या हो जाएगा आपके एग्रीकल्चर हो जाएगा। ये भी आपके गुरुकुल स्कूल पुराने वाले पेपर में आया था। First edition of DDC consist, ये जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट में आया था। तो फर्स्ट एडिशन DDC में कितने पेज है भाई, तो कितने पेज थे, 44 पेज थे। कितने थे, 44 पेज थे।
What is the main class of religion? अब रिलीजन को निकालना, रिलीजन में पहला अक्षर क्या है? आर, तो G P R, G P R triple zero, फिर उसके बाद सौ और उसके बाद दो सौ। आर का मतलब क्या होता है? रिलीजन, तो आर से दो सौ, तो ये आपका दो सौ हो जाएगा। अगर आपको फॉर्मूला से याद होगा ये ट्रिक जी पी आर एस लपटा एल एच, तो आपको ये टू हंड्रेड आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट एडिशन ऑफ DDC, पहला DDC का पहला एडिशन जो है कब आया था? ये टीएनपीएससी में पूछा गया था अठारह सौ छिहत्तर में। Name of the index in DDC अभी पढ़ाया था, DDC में कौन सा इंडेक्स का प्रयोग होता है? तो ध्यान रखना DDC में रिलेटिव इंडेक्स का प्रयोग होता है। In decimal classification the main class is indicated by, very important. DDC में जो मेन क्लास होती है, ये मेन क्लास कहाँ से शुरू होती है? ये ट्रिपल जीरो से लगाकर नाइन हंड्रेड तक, ये जो भी जीरो से लगाकर नाइन तक जो ये डिजिट चलते हैं, इनको हम कहते हैं अंग्रेजी में इंडो अरेबिक नंबर्स। क्या होते हैं भाई? इंडो अरेबिक नंबर्स है। इनका फिक्स होता है जीरो से नाइन तक ये चलता है। तो DDC के अंदर ये इंडो अरेबिक नंबर्स का प्रयोग करते हैं, इसलिए इसमें प्योर नोटेशन का प्रयोग करते हैं। The latest edition of DDC, ये महाराष्ट्र सेट में आया था। लेटेस्ट एडिशन कौन सा है DDC का? तेईसवां है, जो दो हज़ार ग्यारह में आया था। ठीक है दोस्तों, उसके बाद the classification scheme with pure notation, ऐसी कौन सी क्लासिफिकेशन है जिसके अंदर शुद्ध अंकन का प्रयोग करते हैं, प्योर नोटेशन का प्रयोग करते हैं। तो प्योर नोटेशन का प्रयोग हमेशा किसमें करते हैं दोस्तों? DDC के अंदर करते हैं। किसके अंदर करते हैं दोस्तों? DDC के अंदर करते हैं। What is the first summary of DDC? DDC की पहली समरी क्या होती है? तो पहली समरी होती है मेन क्लास। क्या होती है दोस्तों? मेन क्लास। ये दूसरी समरी होती है, ये तीसरी समरी होती है। क्या होती है भाई? तीसरी समरी। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से ये सवाल आए थे। तो कहने का मतलब क्लासिफिकेशन और कैटलॉगिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में मैं अभी न्यू अपडेटेड कोर्स पढ़ा रहा हूं सभी में, जिसमें क्लासिफिकेशन और कैटलॉगिंग को पढ़ा रहा हूं, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लिए। ठीक है दोस्तों, हमारा जो तेलंगाना का गुरुकुल स्कूल जो है, Telangana Gurukul स्कूल का जो कोर्स है, ठीक है ना, हमने शुरू कर दिया है। ठीक है ना, ऐप जो है कोर्स, न्यू कोर्स हमने शुरू कर दिया है, जिसकी जो फीस है दो हजार नौ सौ निन्यानवे है। ओनली जो एक साल की वैलिडिटी है, जिसके अंदर दो हजार नौ सौ निन्यानवे है, जिसके अंदर आपको क्या मिलेगा, एक तो वीडियो मिलेगा, वीडियो के नीचे उसके क्या मिलेगी आपको पीडीएफ मिलेगी, और पीडीएफ के नीचे आपको क्या मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा। क्या मिलेगा भाई? टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा। तो आपका LIBRARY SCIENCE का जो कोर्स है पूरा दो हजार नौ सौ निन्यानवे में है, जिसमें आपको वीडियो लेक्चर मिलेगा, उसके अंदर पीडीएफ मिलेगा, और पीडीएफ से उसके बाद आपको क्या मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा। ये तीनों चीजें जो है वो आपको सिर्फ दो हजार नौ सौ निन्यानवे में है, और वन ईयर वैलिडिटी, कौन सी है भाई, वन ईयर वैलिडिटी, ध्यान रखना।
एक साल की जो वैलिडिटी है ये आपको मिलेगी। कितने साल की दोस्तों? एक साल की जो वैलिडिटी है ये आपको मिलेगी। और सबसे बड़ी बात है, अगर आप if you want to see some demo class तो आप हमारा ऐप को डाउनलोड कीजिए। ऐप का नाम है online school India, online school India. आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कीजिए और मेरे से बात करने के लिए eight nine four nine double nine two three six one, क्या है भाई? Eight nine four nine double nine two three six one ये नंबर है। If you want to talk to me you just call on it, इस पर आप कभी भी बात कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। Thank you very much for your kind and for your love, and I hope that I hope that you are you so you you like my content. So I really जो है I really thank you very much, आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। और जल्द जो है हम आगे नेक्स्ट क्लास और लाएंगे ताकि आपको और ज़्यादा अच्छा कंटेंट मिले। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत जल्द हम जो मिलते हैं। आप सबसे पहले इस क्लास को देख रहे हैं, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कमेंट करने के बाद जो है अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।